गांधी मैदान में वहाँ तो जनता घेरे रहेगी। गांधी मैदान में नरेंद्र मोदी जी आए थे तो बम फिट करवा दिया गया था। आज तक पकड़ाया? आज तक कोई कंक्लूजन हुआ? कोई जुडिशियल कमीशन की बात हुई? जो देश का कल प्रधानमंत्री होने जा रहा है और गांधी मैदान में सरकार के संरक्षण में कारपेट बम लगा दिया गया, हजारों लोग मरते, इस, इस बात की चिंता सरकार को नहीं थी। लेकिन ये अच्छा हुआ कि वहाँ गांव का लोग बड़ा मजबूत होता है, वो घेरे रहेगा, कोई कोई नहीं यहाँ कुछ हो जाता। सरकार षड्यंत्रकारी है।
बागेश्वर धाम से आ रहे हैं panditdhirendrashastri जी, पटना आ रहे हैं। पहले गांधी मैदान की बात हुई, फिर नौबतपुर में taret Pali math के पास उनका कथा प्रवचन होगा। और मगर उसके बाद बिहार में जो विवाद छिड़ गया है, बिहार सरकार के मंत्री तेज प्रताप यादव ने यहां आते ही उनको पकड़वाने की बात कही है। साथ ही जगदा बाबू ने क-, का कहना था कि यहाँ जैसे वह बाबा हैं उनको जेल में रहना चाहिए। ऐसे कई और भी बातें चल चुकी है। उसी के नियमित अभी हमारे साथ हैं Arun Kumar जी, जो जहानाबाद से पूर्व सांसद भी रहे और लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं। इनसे अभी समझेंगे। बाबा यहाँ आ रहे हैं, लगातार उनका विरोध हो रहा है, इसको कैसे देखते हैं?
ये एक राजनीतिक स्टंट है और <clears throat> आरजेडी जंगल राज था, नीतीश कुमार कहा करते थे, उसी जंगल में प्रवेश कर गए हैं आजकल सुशासन बाबू। तो निश्चित तौर से अहंकार और बड़ा हो जाएगा। ये तो आस्था का विषय है, कौन किसको माने नहीं माने, उस आस्था की दृष्टि से बाबा आ रहे हैं। जिनको आस्था है वो जाएंगे, जिनको आस्था नहीं है वो नहीं जाएंगे। ये पॉलिटिकल स्टंट बना रहे हैं, चूँकि इन लोगों को करना तो कुछ नहीं है। कभी जातीय जनगणना में उलझाएंगे, कभी कोई सवाल खड़ा करेंगे, कभी कोई सवाल। यहाँ, यहाँ ज़रूरत है शिक्षक की, यहाँ ज़रूरत है। सत्रह वर्षों में इनको ज्ञान हुआ कि कौन-कौन सी जाति गरीब है। अरे भाई बत्तीस साल से आप हैं, जिसमें सत्रह साल नीतीश कुमार रहे हैं, उनकी बात तो छोड़ दीजिए। लालू जी मस्त आदमी थे, किसी को हार्म नहीं करते थे, लेकिन नीतीश कुमार तो सिर्फ, आ, नकारात्मक शक्तियों के प्रतीक बन गए हैं। सिर्फ अनाप शनाप काम करना। अभी कोर्ट ने रोक लगाया, क्या ज़रूरत थी इसकी? और ज़रूरत है तो करा ले, क्या ज़रूरत है इसकी बताइए। सत्रह साल में इनको पता नहीं चला कि गरीब कौन है, अमीर कौन है, इनके प्रताप से कितने लोग, अ, गरीब हो गए, कितने लोग अमीर हो गए। उसमें तो जाति की सीमा इन्होंने नहीं रखी।
तो ये सब ड्रामा है, स्टंट है, किसी तरीके से चर्चे में रहना। और नीतीश कुमार के शिष्य ये लोग हो गए हैं आजकल, तो निश्चित रूप से वो एक चीज़ कहते थे, लालू जी तनाव की खेती करते हैं, उस पर राजनीति की रोटी सेंकते हैं। तो हमको लगता है कि उसी स्कूल के ये विद्यार्थी हैं, हम लोगों को भ्रम में रखते थे, ये भी तनाव की ही खेती करते हैं और सुपर तनाव की खेती करते हैं, और ये सब उसी के ऑफशूट हैं, तेज प्रताप वगैरह उसी के अफसर। लेकिन बच्चे हैं, इन लोगों पर मेरी कोई टिप्पणी नहीं है। ये बात ज़रूर है कि जगता बाबू जब ऐसी बात बोलते हैं कि इनको जेल में रहना चाहिए, वही जज हैं, उन्हीं के हाथ में रहे तो ये सब लुटेरों को बाहर कर दें।
उन्हीं उन्हीं के बाद बयान आया कि तेज प्रताप का कि सेना उतार देंगे हम अगर वो यहाँ उतरे।
ठीक बात है, तेज प्रताप की आत्मा, जगता बाबू अपनी बात आजकल नहीं बोलते हैं, उनकी आत्मा में प्रवेश कर गए हैं तेज प्रताप। पहले लालू जी थे, आजकल तेज प्रताप, तेजस्वी ये प्रवेश कर गए हैं, इसलिए वही जज हो गए, <clears throat> सीजेआई हैं, और वो किसी को जेल में भेज देंगे, किसी को बाहर रखेंगे।
अभी कहा गया एक टोन में कि ये सरकार यहाँ किसकी है यह पता नहीं है क्या, ऐसे कर बिहार के
सरकार जनता की है, ये अहंकार में ना रहें, सरकार जनता की है, आस्था पर हमला ना करें।
अभी सुप्रीम कोर्ट ये हाई कोर्ट से एक बात आई जातीय जनगणना के रोक को लेकर, आपकी पार्टी का क्या रुख है?
हमारी पार्टी का हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष से पूछिए, लेकिन मैं तो बार बार इस पर कहा हूँ कि यह एक पॉलिटिकल स्टंट है, ये पॉलिटिकल स्टंट है। मेरी व्यक्तिगत राय यही है कि ये नीतीश कुमार को मैं अच्छी तरह समझता हूँ, इसलिए उस समय भी मैंने कहा हो जाने दीजिए, इनका ये खिलौना, ये झुंझुना है, समाप्त हो जाएगा। भाई इन लोगों को तो शर्म आनी चाहिए कि जिस सवाल को लेकर के जातीय जनगणना करा रहे हैं, तो इस अराजकता में तो इन्होंने रखा है सत्रह वर्षों तक। ये कंट्रोवर्शियल चीज़ों को खोजते रहते हैं। आजकल प्रथम प्रधानमंत्री पर चर्चा कर रहे हैं, भामा शाह पर चर्चा करते हैं, ललन सराफ ललन सिंह पर चर्चा करते हैं भामा शाह के जन्म जयंती में। इनका या तो ये पूरे तरीके से मानसिक रूप से पीड़ित हैं, भोग संस्कृति में पले पल करके ये सत्ता का दुरुपयोग किया और ये मानसिक रूप से पीड़ित हैं, और यदि ऐसा नहीं है तो बीमार हैं, बीमार होने का ये नाटक कर रहे हैं।
तो क्या नीतीश कुमार का छाया अब ये राजद के नेताओं पर भी पड़ने लगा है? लालू लालू पुत्रों पर सीधे।
भाई ठीक नहीं, कैसे होगा? जंगल राज में सुशासन प्रवेश करके पूजा कर रहा है तो महाजंगल राज है, और ऐसी स्थिति में ये सब अराजक शक्तियां ही, चूँकि अराजकता से ही इन्होंने समझौता करके राजनीति की है। विकास का कोई मापदंड नहीं है। विकास प्रथम फाइव इयर्स में था, उसके बाद इन्होंने समझा ये महत्वपूर्ण विषय नहीं है, इससे अच्छा तो हम महात्मा फुले हो जाएंगे, महात्मा फुले को मार करके उनके नीतियों को समाप्त करके।
अभी एक सवाल और चल रहा है सर सोशल साइट पे कि गांधी मैदान फील्ड इसलिए नहीं दिया गया कि मतलब इस सरकार के लिए ये कथा प्रवचन में ज़्यादा लोग आएंगे, फिर उधर कर दिया गया यहाँ से 40 किलोमीटर दूर पटना से।
अच्छा है, सद्बुद्धि आई और आयोजकों को भी सुविधा हो गई। गांधी मैदान में वहाँ तो जनता घेरे रहेगी। गांधी मैदान में नरेंद्र मोदी जी आए थे तो बम फिट करवा दिया गया था। आज तक पकड़ाया? आज तक कोई कंक्लूजन हुआ? कोई जुडिशियल कमीशन की बात हुई? जो देश का कल प्रधानमंत्री होने जा रहा है और गांधी मैदान में सरकार के संरक्षण में कारपेट बम लगा दिया गया, हजारों लोग मरते, इस, इस बात की चिंता सरकार को नहीं थी। लेकिन ये अच्छा हुआ कि वहाँ गांव का लोग बड़ा मजबूत होता है, वो घेरे रहेगा, कोई कोई नहीं यहाँ कुछ हो जाता। सरकार षड्यंत्रकारी है।
चलिए, तो ये बात कर रहे थे हम Arun Kumar जी से। बाकी और भी तमाम बातें आप देखते रहिए खबरें में Jhakas Bharat पर। मेरा नाम रविकांत हुआ, धन्यवाद।